Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 30 नवंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से Current Affairs Funda ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है इसमें आपको Current Affairs के साथ साथ स्टैटिक जीके भी प्रोवाइड कराते हैं। ये सभी मटेरियल आपको हमारी Current Affairs Funda ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। तो हमारे PDF कोर्स संबंधित यदि आपका कोई भी डाउट है, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले आज का क्वेश्चन देख लेते हैं, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। Thiruvathira festival is celebrated in which state? पूछ रहे हैं कि तिरुवथिरा उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है। एसएससी में पूछा गया क्वेश्चन है। ऑप्शन है आपके पास केरल, कर्नाटक, तेलंगाना या फिर आंध्र प्रदेश। तो जल्दी से आप कमेंट बॉक्स में आंसर बता दीजिए, फिर आगे बढ़ेंगे। Which city will host the first G twenty Sherpa meeting from December 4th to 7? कौन सा शहर 4 से 7 दिसंबर तक पहली जी ट्वेंटी शेरपा बैठक की मेजबानी करेगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन सी है Udaipur. City of lakes Udaipur Rajasthan में ये first G twenty Sherpa meeting को होस्ट करने वाला है 4 से 7 दिसंबर के बीच में। आपको बता दें मेन जी ट्वेंटी समिट जो होने वाली है उससे पहले की एक प्रिलिमिनरी मीटिंग है जिसमें अलग-अलग देशों के जो जी ट्वेंटी कंट्रीज़ हैं उनके जो गवर्नमेंट रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो इसमें शामिल होंगे। आपको जानना चाहिए फॉर्मर सीईओ ऑफ नीति आयोग अमिताभ कांत ये जी ट्वेंटी शेरपा है भारत की ओर से। जी ट्वेंटी शेरपा, शेरपा का मतलब ये होता है कि देखिए पहले जो मीटिंग होगी उसमें लीडर्स आएंगे, जो भी देश हैं उनके प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर, तो उससे पहले सब कुछ अरेंजमेंट देखना होता है कि किन किन टॉपिक्स पर आपको बात करनी है और क्या-क्या टॉक्स होने वाली है। तो वो जो पूरा अरेंजमेंट होता है वो शेरपा करते हैं। तो 1 दिसंबर को भारत के पास जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी आ जाएगी। और हाल ही में हमने ये भी देखा कि स्वराज द्वीप जो कि अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स में है, यहाँ पर जी ट्वेंटी नेशंस के जो एम्बेसडर्स हैं उन्होंने शंखनाद किया।
Which ministry hosted the seventh edition of the Global Technology Summit GTS? किस मंत्रालय ने वैश्विक प्रौद्योगिकी शिखर सम्मेलन के सातवें संस्करण की मेजबानी की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स। तो आपको जानना चाहिए ग्लोबल टेक्नोलॉजी समिट जीटीएस जो कि इंडिया की एनुअल फ्लैगशिप इवेंट है जियो टेक्नोलॉजी पर, इसको को होस्ट किया गया है ministry of external affairs and Carnegie India के द्वारा। आपको बता दें साल 2016 से ही ये जो इवेंट है ये हर साल मनाते आ रहे हैं। ये सेवन्थ एडिशन है और आपको ये जानना चाहिए कि ये 29 नवंबर से 1 दिसंबर 2022 तक होने वाला है न्यू दिल्ली में, हाइब्रिड फॉर्मेट में। हाइब्रिड का मतलब होता है कि ऑनलाइन भी और ऑफलाइन भी। और इस साल की सबमिट है जियोपॉलिटिक्स ऑफ टेक्नोलॉजी। अच्छा, हाल ही में कुछ और कॉन्फ्रेंस न्यू दिल्ली में हुई है, उनके भी हम यहीं पर देख लेते हैं साथ साथ। देखिए fourth armed forces flag day corporate social responsibility conclave, ये हाल ही में न्यू दिल्ली में हुआ है। Conference on role of ulema in fostering a culture of interfaith peace and social harmony in India and Indonesia, ये भी न्यू दिल्ली में हुआ। The Indo Pacific regional dialogue 2022, ये भी न्यू दिल्ली में हुआ है। और fourth India France annual defence dialogue, ये भी न्यू दिल्ली में हुआ है। अब देखिए मैंने आपको 1 Liner में बताए हैं, अगर आप इनको पीआईबी में या फिर और कहीं न्यूज़ में देखेंगे तो एक ऐसे टाइप में लिखा रहता है बहुत बड़ा, पर उसमें इतनी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ भी जानकारी नहीं होती है। तो इसलिए मैं कोशिश करता हूँ कि आप उतना ही रिटेन करें जितना ज़रूरी है, इसलिए केवल इसमें इतना ही इंपॉर्टेंट था इसलिए मैंने आपको बताया। ऊपर वाली सबमिट में क्योंकि थीम भी था इसलिए मुझे आपको वो डिटेल में बताना पड़ा। ठीक है, तो कंटेंट उतना पड़े जितना आपके लिए उपयोगी हो। The international jaguar day is celebrated on which day? अंतर्राष्ट्रीय जगुआर दिवस किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है, नवंबर 29। तो जानिएगा नई दिल्ली स्थित नेशनल जूलॉजिकल पार्क, इन्होंने 29 नवंबर को इंटरनेशनल जगुआर डे सेलिब्रेट किया है। आपको जानना चाहिए जगुआर्स यानी कि पैंथेरा ओनका, ये थर्ड लार्जेस्ट कैट प्रीडेटर हैं वर्ल्ड में और इम्पोर्टेंट स्पीसीज हैं अमेज़न रेन फॉरेस्ट में। आपको जानना चाहिए ग्रेट स्विमर्स भी होते हैं और पनामा कैनाल में, पनामा कैनाल जो है वहाँ पर स्विम करने के लिए जाने जाते हैं। World's first intranasal vaccine iNCOVACC has received approval for COVID booster doses from DCGI. The vaccine was developed by. दुनिया की पहली इंट्रानेजल वैक्सीन इनकोवैक को डीसीजीआई से कोविड बूस्टर खुराक के लिए मंजूरी मिल गई है। यह टीका किसके द्वारा विकसित किया गया? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, Bharat Biotech.
आपको जानना चाहिए वर्ल्ड की फर्स्ट इंटरनेशनल वैक्सीन है इनकोवैक, तो इसे, अ, कोविड बूस्टर डोजेस के तौर पर यूज़ करने के लिए drug controller general of India DCGI से मंजूरी मिल गई है। आपको जानना चाहिए vaccine Hyderabad based Bharat Biotech द्वारा डेवलप की गई है वॉशिंगटन यूनिवर्सिटी सेंट लुइस के साथ पार्टनरशिप में। आपको जानना चाहिए भारत बायोटेक के chairman and managing director Krishna Ella हैं। Austra Hind 22 exercise begin in which state? Austra Hind 22 अभ्यास किस राज्य में शुरू हुआ? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है राजस्थान। तो देखिए एक बायलैटरल ट्रेनिंग एक्सरसाइज है भारत और ऑस्ट्रेलिया की आर्मीज के बीच में। ये महाजन फील्ड फायरिंग रेंजेस राजस्थान में शुरू हो चुकी है। इसका नाम है ऑस्ट्रा हिंद 22 एक्सरसाइज। 28 नवंबर से 11 दिसंबर तक ये चलने वाली है। आपको जानना चाहिए पहली बार इस तरह की सीरीज शुरू हुई है ऑस्ट्रेलिया और इंडिया की आर्मीज के बीच में। ऑस्ट्रा हिंद सीरीज को बोलेंगे। तो ये फर्स्ट एक्सरसाइज है इस सीरीज की। और अगर हम बात करें ऑस्ट्रेलिया की ओर से thirteen brigade of the second division, इसके जो सोल्जर्स हैं ये भारत पहुंचे और इंडियन आर्मी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं डोगरा रेजिमेंट के troops. Harimau Shakti 2022 is a joint military exercise between India and which country? Harimau Shakti 2022 Bharat और किस देश के बीच एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा मलेशिया। तो आपको जानना चाहिए India Malaysia joint military exercise Harimau Shakti 2022 ये पुलाई क्लुआंग मलेशिया में शुरू हो चुकी है। 28 नवंबर को शुरू हुई और 12 दिसंबर 2022 तक चलने वाली है। आपको जानना चाहिए इंडिया और मलेशिया की जो आर्मी है उनके बीच में एक एनुअल ट्रेनिंग एक्सरसाइज है जो कि साल 2012 से ही मनाते आ रहे हैं या कंडक्ट करते आ रहे हैं। भारत की ओर से इसमें गढ़वाल राइफल्स रेजिमेंट जो है इंडियन आर्मी का ये पार्टिसिपेट कर रहा है और मलेशिया की ओर से royal Malay regiment. Which country hosted the 59th Asia Pacific Broadcasting Union General Assembly 2022? किस देश ने उनसठवें एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन महासभा 2022 की मेजबानी की है? सही आंसर यहाँ ऑप्शन ए रहेगा इंडिया। तो जानिएगा प्रसार भारती जो कि इंडिया की पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टर है, इसने Asia Pacific broadcasting union ABU की जनरल असेंबली की 59th meeting को होस्ट किया है और इस मीटिंग का या इस असेंबली का थीम रहा serving the people media's role in times of crisis. Theme महत्वपूर्ण है। आप जानते ही हैं प्रसार भारती के सीईओ गौरव द्विवेदी हैं और जो एबीयू है यानी कि एशिया पैसिफिक ब्रॉडकास्टिंग यूनियन, इसके प्रेसिडेंट मसाकी सातोरू हैं और एबीयू का सेक्रेटेरिएट कुआलालंपुर मलेशिया में स्थित है।
The United Nations recognized Day of Remembrance for all victims of chemical warfare is held every year on which day? रासायनिक युद्ध के सभी पीड़ितों के लिए संयुक्त राष्ट्र स्मरण दिवस हर साल किस दिन आयोजित किया जाता है? सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, नवंबर 30। तो देखिए, United Nation recognized day of remembrance for all victims of chemical warfare ये 30 नवंबर को हर साल मनाया जाता है। सबसे पहले साल 2005 में इसको ऑब्जर्व किया गया था। The RBI has told banks that overnight balances held by them under the Standing Deposit Facility SDF will be eligible as level 1 high quality liquid assets for computation of the LCR. What is LCR? RBI ने बैंकों से कहा है कि स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी के तहत उनके पास ओवरनाइट बैलेंस एलसीआर की गणना के लिए level 1 high quality liquid assets के रूप में पात्र होगा। एलसीआर क्या है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है, लिक्विडिटी कवरेज रेशियो। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ध्यान से जानिए सुनिएगा। देखिए क्या होता है, जो लिक्विडिटी कवरेज रेशो है एलसीआर, इसके कंप्यूटेशन के लिए जो level 1 high quality liquid assets होते हैं, ठीक है, तो उसमें अब जो स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी के तहत जो बैलेंस होगा उसको भी काउंट किया जाएगा। ये कहना है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का। ध्यान से पढ़िएगा, एक दो बार अगर आप इस पैराग्राफ को पढ़ेंगे आपको समझ में आ जाएगा कि क्या कहा जा रहा है। देखिए, Reserve Bank of India has told banks that overnight balances held by them under the standing deposit facility, ठीक है, बैंक्स जो बैलेंस अपने पास रखे हुए हैं, यानी कि जो ओवरनाइट बैलेंस है उनके पास स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी के तहत, अब वो एलिजिबल होगा किसके लिए? For computation of the liquidity coverage ratio. जो लिक्विडिटी कवरेज रेशो के तहत जो कंप्यूटेशन किया जाता है उसके लिए एलिजिबल होगा, ठीक है। तो यानी कि जो level 1 high quality liquid assets हैं जो कि जरूरी होते हैं लिक्विड कवरेज रेशो के कंप्यूटेशन के लिए, तो उसके लिए एलिजिबल होगा, ये कहा गया है। और ये जो सर्कुलर है ये सभी कमर्शियल बैंक्स पर एप्लीकेबल होगा, excluding local area banks, regional rural banks and payments banks. अब आपको ये जानना चाहिए एसटीएफ क्या है। देखिए नया टूल है मॉनेटरी पॉलिसी का आरबीआई का, और एसएलआर मत समझिएगा, एसटीएफ है ये, स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी। तो एक मॉनेटरी टूल है आरबीआई का जिसके तहत जो बैंक्स हैं वो अपना जो एक्सेस जो लिक्विडिटी है उसको आरबीआई के पास रख सकते हैं विदाउट एनी कोलेट्रल, ठीक है। तो आरबीआई ने ये टूल इंट्रोड्यूस किया to absorb excess liquidity in the market. Market में जो एक्सेस लिक्विडिटी है उसको एब्सॉर्ब करने के लिए, जो एक्सेस में पैसा है मार्केट में उसको एब्सॉर्ब करने के लिए ये टूल इंट्रोड्यूस किया था। आपको बता दें फिलहाल आरबीआई जो है 5.65% इंटरेस्ट पे करता है बैंक्स को यदि वो अपना सरप्लस लिक्विडिटी आरबीआई के पास रखते हैं, यानी कि जो एसटीएफ रेट है वो 5.65% है।
अच्छा, एल सी एल आर आप जानते हैं, it indicates the proportion of high liquid assets held by banks to ensure their ability to meet short term obligations. अब देखिए आरबीआई के पास है, माफ माफ़ कीजिएगा, जो बैंक है, अब देखिए बैंक के पास पैसा होता है। अब मान लीजिए सौ रुपये है तो ऐसा नहीं है कि सौ रुपये का सौ रुपये ही वो लोन में जो है बांट दे, तो उसके पास कुछ हाईली लिक्विड एसेट्स अपने पास रखने होते हैं ताकि कोई स्ट्रेस पीरियड आए, है ना, कोई आ, आ, ऐसी समस्या कुछ आ जाए बैंक में तो वो उस फंड को यूज़ कर सके, तो उसको बोलते हैं हाईली लिक्विड एसेट्स। तो वो बैंक अपने पास रखता है ताकि शॉर्ट टर्म ऑब्लिगेशंस को पूरा किया जा सके। अब ये उसको बोलते हैं एलसीआर। एलसीआर कैलकुलेट कैसे करते हैं हम? जो बैंक की high liquidity, high quality liquid assets जो होते हैं एच क्यू एल ए, तो इनको आप अगर डिवाइड कर दें टोटल नेट कैश फ्लो से, ठीक है, तो आपका एलसीआर निकल जाता है, लिक्विडिटी कवरेज रेशो काउंट हो जाता है। आपको बता दें banks are required maintaining maintaining a minimum LCR of hundred percent और एलसीआर जो है ये बेसल थ्री रिफॉर्म्स के तहत इंट्रोड्यूस किया गया था। अच्छा, अब यहाँ पर हम जब से बात कर रहे हैं कि high high quality liquid assets के बारे में, अब इस हाई क्वालिटी लिक्विड एसेट्स में आता क्या क्या है? कैश आता है including cash reserve in excess of required cash reserve ratio, government securities आती हैं, है ना, government securities in excess of the minimum statutory liquidity ratio requirement, ठीक है, ये सभी आप देख सकते हैं क्या क्या इसमें इंक्लूड होता है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, एक दो बार अगर आप पढ़ेंगे इसको आपको समझ में आ जाएगा। Who has been felicitated by the FICCI with Lifetime Achievement Award 2022? FICCI द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है राजेंद्र सिंह पवार। देखिए Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry यानी कि फिक्की, इन्होंने राजेंद्र सिंह पवार जो कि चेयरमैन एंड फाउंडर है एनआईआईटी के, इनको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2022 से सम्मानित किया है eighth FICCI higher education excellence award ceremony में। और जो जूरी थी जिन्होंने इनको सेलेक्ट किया है उसकी चेयरपर्सन रहे R A Mashelkar. Which university announced a financial support scheme FSS for economically weaker students? किस विश्वविद्यालय ने आर्थिक रूप से कमजोर छात्रों के लिए वित्तीय सहायता योजना की घोषणा की है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन बी है दिल्ली यूनिवर्सिटी। तो आपको जानना चाहिए दिल्ली यूनिवर्सिटी में जो डीन स्टूडेंट वेलफेयर का जो ऑफिस है उन्होंने एक फाइनेंशियल सपोर्ट स्कीम अनाउंस की है इकोनॉमिकली वीकर स्टूडेंट्स के लिए, जिन्होंने यूनिवर्सिटी में फुल टाइम ग्रेजुएट या फिर पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज के लिए एनरोलमेंट किया हुआ है। इसके तहत जो भी स्टूडेंट्स हैं उनकी जो फैमिली है, यदि उनकी एनुअल इनकम चार लाख से कम है तो उनको हंड्रेड परसेंट फी रिलैक्सेशन दिया जाएगा। वहीं ऐसे स्टूडेंट्स जिनकी फैमिली इनकम चार से आठ लाख के बीच में है उनको पचास प्रतिशत का वेवर दिया जाएगा, रिलैक्सेशन दिया जाएगा।
Which team won the seventy two Inter Services Volleyball Championship 2022-23? किस टीम ने बहत्तरवीं इंटर सर्विसेज वॉलीबॉल चैंपियनशिप 2022-23 जीती है? सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा आर्मी रेड टीम। तो आपको जानना चाहिए आर्मी रेड टीम इन्होंने बहत्तरवीं इंटर सर्विसेज वॉलीबॉल चैंपियनशिप 2022-23 को जीत लिया है। ये सिकंदराबाद तेलंगाना में हुई है। आपको जानना चाहिए यहाँ पर किन किन टीम्स ने पार्टिसिपेट पार्टिसिपेट किया, तो इंडियन आर्मी की दो टीम्स ने पार्टिसिपेट किया, एक रेड और एक ग्रीन, और बाकी इंडियन नेवी की एक टीम रही और एक टीम इंडियन एयरफोर्स की रही। Which fintech startup has introduced Tap Tap, a wearable device facilitating contactless payments in association with NSDL Payments Bank and Visa? किस फिनटेक स्टार्टअप ने NSDL payments bank और वीज़ा के साथ मिलकर संपर्क रहित भुगतान की सुविधा प्रदान करने वाला एक पहनने योग्य डिवाइस टैप टैप पेश किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है बिल बॉक्स। अच्छा, ये दो शब्द होते हैं, एक तो आप इस क्वेश्चन में देखिए फैसिलिटेट और एक होता है फेलिसिटेट, दोनों ही हमने क्वेश्चन में देखे, ये फैसिलिटेट है और इससे पहले जो फिक्की वाला देखा हमने उसमें लिखा हुआ था फेलिसिटेट, तो इनमें अंतर होता है और ये कई बार एग्जाम में आते हैं, है ना, पैराग्राफ में आ जाएंगे या फिर मतलब पूछ लेते हैं। तो ये जो फैसिलिटेट है इसका मतलब होता है किसी चीज़ को आसान बनाना, है ना, और जो पहले वाला फेलिसिटेट हमने देखा था फिक्की वाले क्वेश्चन में, उसका मतलब होता है किसी को सम्मानित करना। तो जानिएगा बिल बॉक्स जो कि एक सोल्यूशन प्रोवाइडर है payments and merchant ecosystem India में, तो इसने टैप टैप इस तरह की एक वेरेबल डिवाइस इंट्रोड्यूस की है जिसके तहत आप कॉन्टैक्टलेस पेमेंट्स कर सकते हैं। फैसिलिटेटिंग लिखा है ना, यानी कॉन्टैक्टलेस पेमेंट्स को आसान बनाता है, उस प्रक्रिया को आगे बढ़ाता है। किसके साथ मिलकर लॉन्च किया है? NSDL payments bank and Visa के साथ मिलकर। आपको बता दें आरबीआई के साथ कोई भी यूज़र पाँच हज़ार रुपये तक की अमाउंट टैप कर सकता है विदाउट ओटीपी या फिर पिन, और अगर इससे ज़्यादा की अमाउंट आपको चाहिए तो आपको सेकंड फैक्टर ऑथेंटिकेशन जो है रिक्वायरमेंट रहेगा। और यदि आप फुल आधार केवाईसी करते हैं तो आप एक महीने में दो लाख रुपए तक का ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। India retained the lead as a top tourism market of which country in 2022? Bharat ने 2022 में किस देश के शीर्ष पर्यटन मार्केट के रूप में बढ़त बरकरार रखी? सही आंसर ऑप्शन ए है मालदीव्स। तो जानिएगा मालदीव्स के लिए जो टॉप टूरिज्म मार्केट है वो भारत रहा है। 2022 में अब तक भारत की ओर से 2 लाख इंडियन टूरिस्ट यहाँ पर विजिट कर चुके हैं। साथ ही आपको जानना चाहिए नवंबर के ही महीने में भारत ने 100 मिलियन यूएस डॉलर्स की फाइनेंशियल असिस्टेंस मालदीव को प्रोवाइड कराई है। मालदीव के बारे में आपको जानना चाहिए कैपिटल माले है, करेंसी यहाँ की मालदीवियन रुपया है, यूएस डॉलर भी यहाँ पर चलता है। प्रेसिडेंट है यहाँ के इब्राहिम मोहम्मद सोली और यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज दिवेई है।
Which state will have the first integrated rocket design, manufacturing and testing facility of the country to be set up by Skyroot Aerospace? Skyroot Aerospace द्वारा देश का पहला एकीकृत रॉकेट डिजाइन, निर्माण और परीक्षण सुविधा किस राज्य में स्थापित की जाएगी? सही आंसर ऑप्शन सी है तेलंगाना। तो जानिएगा तेलंगाना, हैदराबाद तेलंगाना में हमारे देश की first integrated rocket design, manufacturing and testing facility को सेटअप किया जाएगा स्काई रूट एरोस्पेस के द्वारा। स्काई रूट एरोस्पेस का नाम हम सभी सुनते हैं, सीईओ पवन कुमार चंदाना है और हेडक्वार्टर्स हैदराबाद में है। Which state has launched Amlan anaemia मुक्त लक्ष्य अभियान? किस राज्य ने अमलान एनीमिया मुक्त लक्ष्य अभियान शुरू किया है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन बी है उड़ीसा। अच्छा, इसे ये लक्ष्य बोलते होंगे शायद ना, लक्ष्य को, क्योंकि आप इधर स्कीम में देखेंगे एनीमिया मुक्त लक्ष्य लिखा हुआ, लक्ष्य अभियान। अच्छा, तो देखिए जो वुमेन हैं, जो चिल्ड्रन हैं उड़ीसा में, तो उनमें एनीमिया की प्रॉब्लम कंप्लीटली इरेडिकेट करने के लिए जो उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक, इन्होंने अमलान A M L A N यानी कि अनीमिया मुक्त लक्ष्य अभियान इसको राज्य में लॉन्च किया है। उड़ीसा के बारे में आप जानते हैं, गवर्नर गणेशी लाल है, कैपिटल भुवनेश्वर है। Foreign direct investment FDI equity inflows into India declined by what percent to 26.9 billion US dollar during the April to September this fiscal? इस वित्त वर्ष में अप्रैल से सितंबर के दौरान भारत में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश इक्विटी प्रवाह कितने प्रतिशत घटकर 26.9 अरब डॉलर रह गया? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन बी है 14%। तो आपको जानना चाहिए, यहाँ पर एक डेटा सामने आया है, department for promotion of industry and internal trade DPIIT द्वारा ये डेटा लाया गया है। इसमें उन्होंने बताया कि अप्रैल से सितंबर का जो ये पूरा फिस्कल रहा है, इसमें जो foreign direct investment FDI equity inflow है भारत में, उसमें गिरावट देखने के लिए मिली है 14% की। और कितना एफडीआई हमने प्राप्त किया है अप्रैल सितंबर तक, 26.9 बिलियन यूएस डॉलर का। वहीं अगर हम पिछले साल की बात करें और अप्रैल सितंबर इन्हीं टाइम पीरियड की बात करें पिछले साल में, तो 31.15 billion US dollar FDI equity हमको मिली थी। अच्छा, अगर हम total foreign direct investment inflows की बात करें, जिसमें कि इक्विटी इनफ्लोज, री इन्वेस्टेड अर्निंग्स और अदर कैपिटल्स आती हैं, तो इसमें भी कॉन्ट्रैक्शन देखने के लिए मिला है 39 बिलियन यूएस डॉलर ये रह गई है। जबकि सेम पीरियड पिछले साल की अगर हम बात करें तो 42.8686 बिलियन यूएस डॉलर ये रही थी। अच्छा, अब इस जो फर्स्ट हाफ है इस फिस्कल का, इसके दौरान सिंगापुर टॉप इन्वेस्टर निकला है भारत में, और उसके बाद मॉरिशस है, फिर यूएसए है और नीदरलैंड है उसके बाद।
नहीं, सिंगापुर है, उसके बाद मॉरिशस है, फिर यूएई है, फिर यूएसए है, फिर नीदरलैंड्स है, फिर जापान है। साथ ही computer software and hardware sector, इसने सबसे ज़्यादा एफडीआई प्राप्त की है। उसके बाद सर्विसेज, फिर trading. Which film has won the ICFT UNESCO Gandhi Medal at the 53rd edition of International Film Festival of India? Bharat के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के तिरपनवें संस्करण में किस फिल्म ने आईसीएफटी यूनेस्को गांधी पदक जीता है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है नारगेसी। तो जानिएगा ईरान की ये फिल्म है नारगेसी, इसको डायरेक्ट किया है पयम एशकानदरी ने। तो इस मूवी ने आईसीएफटी यूनेस्को गांधी मेडल जीता है किस दौरान? Fifty third edition of International Film Festival of India, इसके दौरान। आपको बता दीजिए ये जो फिल्म है ये महात्मा गांधी के जो प्रिंसिपल्स हैं, पीस, टॉलरेंस, नॉन वायलेंस, इसको दर्शाता है, बेस्ट रिफ्लेक्ट करता है। हर साल जो इफ्फी है यानी कि International Film Festival of India, यहाँ पर आईसीएफटी पेरिस और यूनेस्को ये दोनों ही मिलकर गांधी मेडल प्रोवाइड करते हैं किसी भी मूवी को। आपको बता दें उन्नीस सौ चौरानवे में महात्मा गांधी की वन ट्वेंटी फिफ्थ बर्थ एनिवर्सरी के मौके पर यूनेस्को ने ये मेडल देना शुरू किया था। अच्छा, Golden Peacock for the best film ये अवार्ड किसको गया है? ये गया है Spanish film I have electric dreams इसको, और इसके डायरेक्टर हैं वेलेंटीना मोरेल। विप्लव सरकार की एक बांग्लादेशी मूवी है जिसका नाम है आगंतुक, इसको प्रसाद डी अवार्ड दिया गया है। बाकी आप जानते हैं fifty third International Film Festival of India ये गोवा में हुआ है और जो इसकी क्लोजिंग सेरेमनी रही है डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियम जो कि पणजी में है, यहाँ पर संपन्न हुई है। और जो इसकी क्लोजिंग सेरेमनी है उसके दौरान जो मूवी दिखाई गई वो पोलैंड के जो फिल्म मेकर हैं उनकी मूवी है Perfect Number. Vistara Airlines will be merged with Tata owned Air India by. Vistara airline का टाटा के स्वामित्व वाली एयर इंडिया में कब तक विलय हो जाएगा? सही आंसर ऑप्शन बी है मार्च 2024। तो आपको जानना चाहिए विस्तारा जो कि एक जॉइंट वेंचर है टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड और सिंगापुर एयरलाइंस लिमिटेड के बीच में, और यहाँ पर टाटा सन्स के जो स्टेक हैं 51% स्टेक है विस्तारा में और सिंगापुर एयरलाइंस के 49% स्टेक है। और इस कंप-, ये कंपनी जो है Tata S I A airlines limited के तौर पर रजिस्टर्ड है। पहली बात तो आपको ये जानना नहीं चाहिए, एस आई ए का मतलब है सिंगापुर एयरलाइंस, ठीक है। कितने हैं अभी इसमें स्टेक? टाटा के इक्यावन और सिंगापुर एयरलाइंस के उनचास, ठीक है। अब जानेगा जो विस्तारा एयरलाइंस है अब ये एयर इंडिया में मर्ज हो जाएगा मार्च 2024 तक, और सिंगापुर एयरलाइंस अब 250 मिलियन यूएस डॉलर्स यानी कि 2000 करोड़ रुपीस एयर इंडिया में इन्वेस्ट करेगी।
और जब ये पूरा हो जाएगा, जब ये मर्जर पूरा हो जाएगा, उसके बाद अब जो नई एंटिटी ये बनने वाली है AAIPL, ठीक है, तो इसमें टाटा सन्स 74.9% स्टेक टाटा सन्स के हो जाएंगे और जो बाकी के जो स्टेक हैं 25.1% ये सिंगापुर एयरलाइंस के हो जाएंगे। तो ये महत्वपूर्ण जानकारी आपको जान लेनी चाहिए। प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर हम देखने वाले हैं। Which state's milk federation owns the brand Aavin? Answer is Tamil Nadu. How many women were there in the Constituent Assembly? 15. The Martyrdom Day of Guru Tegh Bahadur is celebrated every year on November 24. In 2007, Jet Airways acquired which airline as a wholly owned arm and christened it Jetlite? Answer is Sahara Airlines. In which state the Mamta scheme that targets pregnant and lactating women is being implemented? Odisha. Which country announced a ban on the import or sale of communications equipment by Chinese tech company Huawei, citing an unacceptable risk to national security? Answer is United States. और आप में से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिए हैं। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए। चलिए आज के असाइनमेंट क्वेश्चन हम देखेंगे। Bhagata Parab is celebrated in which state? The President of India Draupadi Murmu graced the 18th convocation of which NIT? Government has extended the term of which person as foreign secretary up to 30th April 2024? Which state has approved temporary shelters for Kuki Chin Mizo refugees from Bangladesh who entered India? India's milk production has registered a monumental growth in the last 8 years as it has increased by million tons. Rabi area coverage in the country so far has increased by over lakh hectares over the last year. As on 25th of this November, total area shown under Rabi crops reported was 358.59 lakh. तो इन छह क्वेश्चंस के आंसर आपको हमें कमेंट बॉक्स में बताने हैं। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पार्टिसिपेट किया कीजिए। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को शेयर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.